आप लोगों के अच्छे दिन आए हैं या नहीं पता नहीं, लेकिन गोदी एंकरों के बुरे दिन जरूर आ गए।
कुछ भी कुछ भी।
भाई चिंता ना कर, आज की लिस्ट में तुम्हारे अलावा भी और लोग हैं,
कहाँ है?
क्योंकि इसने कड़ी टक्कर दे रखी है भाई को।
मैं भी पूछ सकती हूँ सिद्धि जी, क्या हुआ जब आप जेल में थे?
गजब बेइज्जती है।
वैसे स्मृति जी ने जो कहा मैं उसकी कड़ी निंदा करती हूँ।
फाइन, मैं
अब मैं भी आपको यही कह सकता हूँ।
इसलिए नहीं कि उन्होंने कुछ झूठ बोला, बल्कि इसलिए कि सुधीर ने नौ साल में पहली बार सही प्रश्न पूछा।
जब टमाटर ढाई सौ तीन सौ रुपये हुआ तो आपके घर में भी बात होती थी टमाटर के बारे में?
जी।
और सही मंच पर सही शख्स से पूछा।
इसलिए कह रही हूँ ये ट्रिविलाइजेशन हो जाएगा।
इसी को व्हाट अबाउटरी कहते हैं कि मैं आपसे पूछूं फिर आप कहेंगे कि अच्छा पहले ऐसा होता था,
लेकिन नहीं, व्हाट अबाउटरी नहीं है, नहीं नहीं, what अबाउटरी नहीं है,
नौ साल तक इतनी डुगडुगी बजाने का ये सिला मिला कि मंत्री महोदया का अहंकार भूल गया, ये तो अपना आदमी है।
नहीं नहीं, व्हाट अबाउटरी नहीं है।
कि अच्छा पहले ऐसा होता था।
मैं भी पूछ सकती हूँ सिद्धि जी, क्या हुआ जब आप जेल में थे? The issue is
थोड़ी मर्यादा रखिए।
फॉर इंस्टेंस, और मैं जेन्युइनली माफ़ी चाहूँगी इसलिए क्योंकि मैंने आप पर पर्सनल कटाक्ष किया, जबकि ऑडियंस में कई लोग नहीं जानते कि मेरी मीडिया में काम की शुरुआत आपके जूनियर के नाते हुई थी।
नहीं
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
लेकिन एक
नहीं, वो ठीक है, लेकिन मैं आपको यहाँ ये कहना चाहूंगा कि आप अगर आप पर्सनल कटाक्ष करते हैं तो अपने लिए भी तैयार रहिए।
मैं आपको, हाँ बिल्कुल मैं तैयार हूँ, मुझे कोई आपत्ति नहीं,
नहीं, जब जब आप आप तक बात आती है तो फिर आप आपत्ति करने लगती हैं।
मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
और।
और सिर्फ इतना ही नहीं, इसी मंच पर एक विपक्ष के बड़े नेता, यूपी के पूर्व सीएम Akhilesh yadav भी एक बार फिर ईमानदार पत्रकारों को आईना दिखाया है।
कि Aaj tak दुनिया का सबसे बड़ा चैनल है, देश का सबसे बड़ा चैनल है। मैं आपको बधाई देता हूं। मैं उस दिन का भी इंतजार करूंगा कि दुनिया का सबसे सच्चा चैनल बने,
सबसे सच्चा और अच्छा ही है।
तभी मैं देखता हूं कि यूट्यूबर्स की जो व्यूशिप है वो न जाने कहां पहुंच रही है। ये बात मैं भी नहीं छिपा सकता, ये बात तो आप भी जानते होंगे, क्योंकि आपको बोलना पड़ा है चैनल के बाद यूट्यूब चैनल, तो केवल एक चीज आपका यूट्यूब नहीं,
सर वही तो आंकड़ा मैं दे रही हूँ कि 55 मिलियन को।
आपका यूट्यूब नहीं।
जनता आज सच स्वीकार कर रही है, अच्छा सुनना चाहती है। तो कई यूट्यूब्स, कई यूट्यूब चैनल शायद बड़े-बड़े चैनलों से ज्यादा उनके सब्सक्राइबर्स हैं आज।
एक ही दिन में एक ही मंच पर सत्ता के चाटुकारों को विपक्ष ने ही नहीं, सत्ता पक्ष ने भी लपेट लिया।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
ना ना, ये इनकी निष्पक्षता का प्रमाण नहीं है, ये इस बात का प्रमाण है कि इज्जत इनकी कोई नहीं करता। ये इस बात का प्रमाण है कि जिसे सिर पर चढ़ा कर रखा उनकी नज़र में भी इनका स्थान वही है जो विपक्ष की नज़र में। इन्हें Godi media बनाने वाले भी इन्हें गोदी की तरह ही ट्रीट करते हैं।
गजब बेइज्जती है।
ये विपक्ष को बुलाते हैं बैलेंस करने के लिए, लेकिन Akhilesh yadav ने ये पहली बार नहीं किया है। वो जानते हैं उन्हें क्यों बुलाया जाता है, तो वो भी पूरा टीवी स्पेस लेकर इनकी बखिया उधेड़ाते हैं।
सर, ईमानदार पत्रकारों की सूची बनाई है, लिस्ट, नाम आपका भी है उसमें।
है।
सच बता तो उम्मीद है और मैं समझ सकता हूं क्योंकि आप देश के सबसे ईमानदार पत्रकारों में आते हैं।
ये जो बार बार आप कीचड़ उछालने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं, एक खास शब्द का प्रयोग करके आप ईमानदार ईमानदार बार बार बोल रहे हैं, ये कटाक्ष करने की क्या जरूरत है?
नहीं, कीचड़ नहीं उछाल रहा हूं। मैं कटाक्ष नहीं कर रहा हूं।
आपको इस मंच से बार बार एक शब्द के जरिए आप क्या कहने की कोशिश
पर
नहीं नहीं।
कर रहे हैं?
Akhilesh yadav के बोलने से इनकी नींदें हराम नहीं होती हैं। विपक्ष और जनता से गाली खाने वाले काम तो ये जानबूझकर करते हैं। जो जनता के बीच बिना सुरक्षा ना जा पाए वो काहे के पत्रकार। नींद तो हराम तब होती है जब जिनकी पूजा करो और वही तिहाड़ रिटर्न बोल जाएं।
मैं भी पूछ सकती हूँ सुधीर जी क्या हुआ जब आप जेल में थे? The issue is,
Sudhir ji की गलती ये नहीं थी कि उन्होंने Smriti Irani से आज महंगे टमाटरों पर सवाल कर लिया या ये पूछ लिया आपके घर में भी ये चर्चा होती थी कि टमाटर इतने महंगे हैं। कितना सीधा सरल सवाल था, कोई बड़ी रिसर्च भी नहीं करनी पड़ी इसके लिए, सो इजी you know. लेकिन सुधीर जी की गलती यह है कि ये नौ साल से ऐसे सीधे सरल सवाल तक ना पूछ पाए मोदी सरकार के किसी मंत्री या खुद प्रधानमंत्री से। देखो इनकी पत्रकारिता, इन्हें पाकिस्तान में टमाटर तीन सौ रुपए किलो होता दिख गया था।
पाकिस्तान में खाने पीने के सामान की कीमत लगातार बढ़ रही है, यानी वहां महंगाई बहुत तेजी से बढ़ रही है।
इन्हें पाकिस्तान में टमाटर महंगे होने की खबर बड़ी खबर नजर आई थी।
आजकल पाकिस्तान में एक किलो टमाटर तीन सौ रुपए प्रति किलो तक बिक रहा है।
ये ये भी जानते थे कि वहां के न्यूज चैनलों पर पाकिस्तान की महंगाई की खबर दिख रही थी, पर इन्हें तब भी ये नहीं लगा कि यहां के न्यूज चैनलों का क्या फर्ज नहीं है कि वो भी अपने देश की महंगाई की खबर दिखाएं।
पाकिस्तान के न्यूज चैनल्स पर आजकल सिर्फ और सिर्फ महंगे टमाटर की चर्चा हो रही है। वहां के न्यूज चैनल्स के मुताबिक कराची शहर में टमाटर की औसत कीमत दो सौ पचास रुपए प्रति किलोग्राम है, जबकि शहर के बाकी इलाकों में और बाहरी इलाकों में यही टमाटर तीन सौ साठ रुपए।
मतलब खुद मान रहे हैं कि पाकिस्तान के न्यूज चैनल भी इनकी पत्रकारिता की तुलना में बेहतर थे। वो पाकिस्तान की महंगाई दिखा रहे थे और ये सिर्फ पाकिस्तान की ही महंगाई की बात कर रहे थे।
इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई।
ये गरीब की रोटी की तुलना ओटीटी से ना कर रहे होते,
लेकिन हमें लगता है कि अब इस इंटरनेट के युग में दो जून की रोटी का महत्व बदल चुका है। अब लोगों को दो जून की रोटी से ज्यादा चिंता दो जून के डेटा की होती है।
आटा और डाटा को एक तराजू में ना तोल रहे होते,
और इस दौरान हमें ये, हमने ये पाया कि भारत में मोबाइल फोन के बढ़ते इस्तेमाल ने ज्यादातर परिवारों का मासिक खर्च पहले की तुलना में बहुत ज्यादा बढ़ा दिया है। और अब आपका सबसे ज्यादा पैसा आटे पर खर्च नहीं होता, बल्कि अब आप डेटा पर सबसे ज्यादा पैसा खर्च करते हैं।
तो आज इनका ये हश्र नहीं होता।
और ये मेरी शालीनता है।
नहीं, बिल्कुल, मैं स्पष्ट रूप से कहती हूँ कि अगर आप मुझसे पूछें कि एक पुरुष ने किस प्रकार से क्या फ्लाइंग किस किया, वो आपकी शालीनता का दर्पण आपके लिए हो सकता है, मेरे लिए नहीं है। लेकिन मैंने कहा ना, ये मैंने लिख के नहीं दिया, मैं वापस कह रही हूँ, मेरा इसमें सिग्नेचर नहीं है सुधीर जी, वही कह रही हूँ।
मैंने आपकी शिकायत के आधार पर ये आपने लिख कर दिया, ये आप, आ, आप नहीं नहीं पर आपकी आपका नहीं है, लेकिन आपके बारे में और आपके साथियों ने,
तो आपके जो शब्द हैं, मैं दोबारा कह रही हूँ सुधीर जी, आपके जो शब्द हैं वो गलत है।
जब महँगाई होती चली जा रही थी तब ये महँगाई के फायदे गिना रहे थे, मोदी के गुणगान कर रहे थे। नौ साल से ये सिर्फ भेड़ें चरा रहे हैं, तो यही होगा ना। Sudhir chaudhary इतनी बड़ी बात जब एक अहंकार में डूबी मंत्री ने सिर्फ महँगाई पर बात करने पर बोल डाली, तो जरा सोचिए ये आपके साथ क्या करने की कोशिश थी। कभी गौर फरमाइए और अंदर झांकिए। जब स्मृति जी ने ये कहा,
मैं भी पूछ सकती हूँ सुधीर जी, क्या हुआ जब आप जेल में थे? The issue is
आप सहम गए और ढीले पड़ गए।
fund.
अब मैं भी आपको यही कह सकता हूं।
मैं, मैं वही कह रही हूँ सुधीर जी।
आप भी इनसे पूछ सकते थे कि ये तो वही बात हुई कि मणिपुर का जिक्र करो और आप राहुल गांधी पर चली जाती हैं। ये तो वही बात हुई कि महिला पहलवान सड़क पर बैठी होती हैं और आप आरोपी सांसद के साथ खड़ी नजर आती हैं। ये वैसी ही बात हुई Smriti Irani जी कि मणिपुर की महिलाओं को नंगा घुमाकर गैंगरेप करने से आपको पीड़ा नहीं पहुँची, पर एक कथित फ्लाइंग किस से हो गई जो आपके लिए थी भी नहीं, क्योंकि एकमात्र फुटेज जो है वो बताती है राहुल का चेहरा आपसे दूसरी दिशा में था। आप कह सकते थे कि स्मृति जी मेरे बारे में किसी और दिन बोल लीजिएगा, मेरे कोर्ट केस के बारे में किसी और दिन बात कर लीजिएगा, मैं आज बाहर हूं तो आप न्याय प्रणाली का अपमान कर रही हैं, बृजभूषण बेल पर बाहर है तो आपका अपना है, मैं बाहर हूं तो आपको पीड़ा हो रही है, अर्नब को जेल में डाला गया था तो आपको बड़ी पीड़ा हो रही थी, आप तो ट्वीट तक करके उनका समर्थन कर रही थी, जबकि आप भी जानती थी वो खुदकुशी के लिए उकसाने के आरोप में जेल में था। इतनी सिलेक्टिव आप इसलिए हैं स्मृति जी कि अर्नब की हिम्मत नहीं आपसे टमाटर तक पर सवाल पूछने की। मैंने पूछ लिया तो आप बिलबिला गई। आप मुझ पर कितने भी व्यक्तिगत सवाल उठा लें पर मेरा सवाल नहीं बदलेगा। आप सिलेंडर लेकर जमीन पर पड़ी मिलती थी, आज आप सिलेंडर के साथ खड़ी भी नहीं दिखती। आपके राहुल ऑब्सेशन की कहानियां सबको पता हैं। अब सुधीर ऑब्सेशन की कहानियों का सिलसिला मत शुरू कीजिए प्लीज। चलिए सवाल का जवाब दीजिए। पर आप बैक फुट पर आ गए, इसलिए नहीं कि आपकी दुखती रग पर हाथ रख दिया था, इसलिए कि वो मोदी सरकार की मंत्री हैं। और यही बात आपको विपक्षी किसी नेता ने कही होती ना तो आप पर्सनल लेवल पर उसका पूरा बायोडेटा खोल देते, उसके बाद ट्विटर पर भी सत्ता के आगे ब्राउनी पॉइंट बनाने के लिए कूद पड़ते। लेकिन यहां आप खुद के लिए भी स्टैंड नहीं ले पाए। आपको गोदी और तिहाड़ी बोलने वाले पत्रकारों को तो दिन भर ट्विटर पर आप कोसते हुए नजर आते हैं। खुद के लिए वो रीढ़ जो उनके सामने दिखाते हैं, यहां तक कि नफरत परोसकर भी बेशर्मी के साथ तनकर खड़े हो जाते हैं, वो स्टैंड आपने इस बार क्यों नहीं लिया?
देश देख रहा है, आपका इतिहास नहीं बल्कि आपकी पत्रकारिता इतनी ब्लैक हो चुकी है जिसमें थोड़ा भी वाइट सवाल डालने की कोशिश उसे ग्रे ही बनाएगी, सफेद नहीं। अभी भी वक्त है, आंखें खोल लें, सुधर जाएं। ये तब तक सगे हैं जब तक आप इनके मुंह लगे हैं। सत्यमेव जयते।